नमस्कार दुस्तो स्वागत है आपका पंच फैमिली के एक और एपिसोड में दुस्तो आज हम लोग बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के सर्विस के बारे में जी हाँ, किसी भी सेक्टर के लिए सबसे बरे प्रोड़क्ट अगर कुछ है तो वो है उसकी सर्विस अगर आपके प्रोड़क्ट में कितनी भी अच्छी फीचर्स हो, कितनी भी अच्छी क्वालिटी हो लेकिन अगर आपकी सर्विस अच्छी नहीं है तो आपका प्रोड़क्ट भी कोई काम का नहीं है दोस्तों वही में मैं बात करना चाहता हूँ कि टाटा मोटर्स ने जिस तरह से अपने कमपणी को मोडिफाई करके और काफी सारे गाड़ियों की वेरियंट लेके आई है और लोग के अंदर एक चहल पहल मचा दी है कि अगर आपको गाड़ी लेनी है तो आप हमसे लें क्योंकि अगर आप हमारे गाड़ी में बैठे हो तो आप पूरी तरह से सुरक्षित हो लेकिन वहीं अगर बात करे टाटा मोटर्स की सर्विस की तो यहां पर कमपणी पिछरती हुई नजर आती है मैंने काफी लोगों से बात की चैट की और उनसे डिसकस किया मुझे हर जगस से रस्पॉंस लगबग यही समझ में आती है कि ताटा मोटर्स की सर्विस जो है वो अभी भी अप टू मार्क नहीं है इसके रिगार्डिंग में मैंने जोर्नल फिनांस हेट से बात की और टाटा मोटर्स के टीम मार्केटिंग के साथ भी डिसकस की और मुझे वहाँ पर एक बात समझ में ये आया कि एक्चुली कमपनी अभी इस पर काफी ज़्यादा वर्क कर रही है क्योंकि परसेंजर वेकल में कार की जो भी आप बात करो कमपनी कभी भी इतनी अग्रेसिव वर्क नहीं की थी लेकिन इन्होंने बताया कि ये लोग काफी ज़्यादा कोशिस कर रहे है अपने डिरर्स के साथ मीटिंग करके और उनको सिखाना चा रहे हैं टाटा मोटर्स की सर्विस का जरूर कुछ नेगेटिव महसूस किया होगा और मुझे लगता है कि अभी टाटा पंच के केस में तो हमें से कितनों ने अभी तक नेगेटिव ही महसूस किया है क्योंकि Tata Motors का जो Tata Punch Variant आप बात करो चाहे Pure की चाहे आप बात करो Accomplice की चाहे Adventure की कुछ भी मिलना अभी काफी मुश्किल हो चुका है हर जगा आपको सिर्फ 8 से 9 महिने की Waiting Parade सुनने को मिलती है तो दोस्तों आप हमें Comment Works में बताओ कि आपका कैसा रहा अभी तक का जर्नी Tata Motors के साथ और क्या आपको भी सर्विस सही से मिल पाई है